Hello friends, welcome back to your own channel at Saral Psychology. इस चैनल पर मैं आपको psychology से रिलेटेड सभी अपडेट्स देती हूँ, तो मेक श्योर कर लीजिए कि अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया हो और बेल आइकन को प्रेस कर लिया हो। सो, आज हम यहाँ पर वेरियस वैकेंसीज़ की बात करने वाले हैं, ठीक है, जो कि ऑफर की गई हैं Shri Chitra Tirunal institute for medical science and technology, ठीक है, इसकी तरफ से, ठीक है। यहाँ पर जो वैकेंसीज़ हैं वो वेरियस पोस्ट के लिए हैं और जो एप्लीकेशन स्टार्ट हुए हैं फिल होना वो है twenty third February two thousand twenty two से और लास्ट डेट जो आपकी है वो है आपकी बाईस मार्च दो हज़ार बाईस, ठीक है, शाम को पाँच बजे, ठीक है। जो भी कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई करना चाहते हैं उनको ऑनलाइन ही अप्लाई करना होगा, ठीक है, और अपने जो डॉक्यूमेंट्स हैं सभी वो रिटन टेस्ट आपका जो होगा या फिर स्किल टेस्ट होगा उसके टाइम पे आपको लेके जाना है, ठीक है। कोई भी आपको एडवांस हार्ड कॉपी वहाँ सेंड नहीं करनी है, ठीक है। कॉल लेटर जो आपका होगा वो आप वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो इस पर्टिकुलर जो यहाँ पे दिखाई जा रही है, ठीक है। यहाँ पर जो पोस्ट है वो psychologist की पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो, ठीक है। और इसमें आपको जो एसेंशियल क्वालिफिकेशंस चाहिए वो सिक्सटी परसेंट मार्क्स इन psychology, ठीक है, मास्टर्स आपको चाहिए, ठीक है, मास्टर्स इन psychology और सिक्सटी परसेंट मार्क्स या फिर इससे इक्विवेलेंट कोई भी आपकी जो डिग्री है। और आपको एक्सपीरियंस यहाँ पे दिखाना होगा थ्री से फाइव ईयर्स का, ठीक है, जो कि आपका हंड्रेड बेडेड हॉस्पिटल्स में होना चाहिए, ठीक है, इससे कम का नहीं होना चाहिए। और आपको चाहिए कंप्यूटर आपकी नॉलेज होनी चाहिए, ठीक है, कंप्यूटर में आपको नॉलेज होनी चाहिए अच्छी। इसके साथ ही जो आपकी Salary है वो आपकी है फिफ्टी थाउजेंड, ठीक है, फिफ्टी थाउजेंड के आसपास है से लेकर, ठीक है, one lakh forty two thousand तक, ठीक है। तो आपका ये पर्टिकुलर आपका Salary रहेगा। इसी के साथ में वेरियस वैकेंसीज और भी हैं, जैसे assistant security and safety officer, pharmacist, assistant dietitian, जिसके लिए आपको MSc in nutrition and dietitian चाहिए, ठीक है। इसके साथ वेरियस वैकेंसीज़ है, लाइक कार्डियोलॉजी में वैकेंसीज़ हैं, ठीक है, वेरियस वैकेंसीज़ हैं। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं कि हमें इसमें अप्लाई कैसे करना है, ठीक है। अप्लाई करने के लिए आपको ऑनलाइन ही अप्लाई करना होगा, ठीक है, वो भी इस पर्टिकुलर वेबसाइट पे जाके, ठीक है, ऑनलाइन आपका रजिस्ट्रेशन होगा, ठीक है, तेईस फरवरी 2022 से लेकर 22 मार्च 2022 तक, ठीक है। एप्लीकेशन का जो प्रोसीजर है वो किस तरीके से दो स्टेप्स में है। सबसे पहले आपको फ़ी का पेमेंट करना होगा, ठीक है, इस पर्टिकुलर वेबसाइट से जाकर। उसके बाद में जब आपका पेमेंट हो जाएगा तो आपको अपना पूरा जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो फिल करना होगा, ठीक है। और यहाँ पर जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं उनको छूट दी गई है, ठीक है, S C S T candidates को छूट दी गई है फ़ीस में, उनको फ़ीस पेमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पर आप तीन तरीके से जो है कैश का पेमेंट कर सकते हैं। डायरेक्ट आप कैश जो है एस बी आई की किसी भी ब्रांच में जाके सबमिट करा सकते हैं, या फिर आप इंटरनेट या ऑनलाइन के थ्रू कर सकते हैं, या फिर आप master card, credit card, Visa card से भी पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है। जो पेमेंट के स्टेप्स हैं वो यहाँ से आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। जो एज है वो आपकी थर्टी फाइव ईयर्स से कम की एज के अगर आप हैं तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं।
और ये जो 35 इयर्स की एज है वो सीरियल नंबर 14 तक है, ठीक है। तो जैसे psychologist का जो पोस्ट है वो सीरियल नंबर वन पे आता है, तो उससे लेकर, ठीक है, सीरियल नंबर वन से लेकर 14 तक के लिए जो पोस्ट है उसके लिए आपकी एज 35 से कम होनी चाहिए। और जो सीरियल नंबर 15 से 21 है उसके लिए आपकी जो एज है, ठीक है, वो 25 होनी चाहिए, ओ सॉरी 30 होनी चाहिए, ठीक है। और 25 ईयर आपकी जो एज है वो सीरियल नंबर 22 तक के लिए होगी, ठीक है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है, ठीक है। शेड्यूल शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब के लिए फाइव ईयर्स का एज रिलैक्सेशन है और ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए थ्री इयर्स का आपका एज रिलैक्सेशन दिया गया है, ठीक है। और अगर आप यहाँ पर जो है जो एज का रिलैक्सेशन ले रहे हैं तो आपको अपना सर्टिफिकेट वगैरह भी दिखाना होगा कि आप एससी से बिलोंग करते हैं या एससी एसटी से या ओबीसी से बिलोंग करते हैं, तो किससे आप बिलोंग करते हैं वो आपको दिखाना होगा एट द टाइम आपका जब रिटन टेस्ट या स्किल टेस्ट होगा तो, ठीक है। और जो भी कैंडिडेट्स अपना कैटेगरी का सर्टिफिकेट बता रहे हैं कि हाँ वो ओबीसी से हैं या S C S T E W S से हैं, तो उनको अपना सर्टिफिकेट भी दिखाना होगा, ठीक है। फोटोग्राफ्स और जो भी आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं उसका आप फॉर्मेट देख सकते हैं कि क्या फॉर्मेट में रहेगा। एप्लीकेशन फ़ीस आपकी फाइव हंड्रेड रुपीज़ है, ठीक है। जो ओबीसी और ईडब्ल्यूएस और जनरल कैटेगरी के पर्सनस हैं, कैंडिडेट्स हैं, और S C S T physically handicap candidates जो हैं और वुमेन कैंडिडेट्स जो हैं उनको फ़ीस देने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, वो फ़ीस से एग्जाम्प्टेड हैं, ठीक है। जो एस सी एस टी के कैंडिडेट्स हैं उनको यहाँ पर ट्रैवलिंग अलाउंसेस भी दिए जाएंगे, ठीक है। सेकंड क्लास स्लीपर क्लास अगर आप ट्रेन से आ रहे हैं तो आपको अपना ओरिजिनल टिकट जो है वहाँ पर दिखाना होगा, ठीक है। और आपको जो इंटरव्यू है वो बता दिया जाएगा कि कब होगा, तो उसमें आपको जो है सॉरी रिटन टेस्ट है वो आपको बता दिया जाएगा। तो अगर आप ट्रेन से आते हैं बाय ट्रेन तो आपको जो अपना ओरिजिनल टिकट है वो प्रोड्यूस करना होगा, तो वो आपको जो है रिफ़ंड कर देंगे, आपके जो ट्रैवलिंग अलाउंसेज हैं वो आपको देंगे, ठीक है। ये सिर्फ S C S T candidates के लिए है, ठीक है। कॉल लेटर को डाउनलोड करने के लिए आपको पर्टिकुलरली इनकी वेबसाइट पे ही जाना होगा, वहाँ पे अपना एप्लीकेशन नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर जो भी आप डालेंगे और उसके साथ में ईमेल आईडी और डेट ऑफ बर्थ आप डालेंगे तो आपको कॉल लेटर आपका मिल जाएगा, ठीक है। सिलेक्शन का जो प्रोसेस है वो आपका रिटन टेस्ट और स्किल टेस्ट के बेस पर होगा, ठीक है। उसके बेस पर ही आपको कॉल लेटर मिलेगा, ठीक है। और जो आपका टेस्ट का रिजल्ट है वो सेम डे ही वेबसाइट पर अनाउंस कर दिया जाएगा, तो आप पर्टिकुलरली वेबसाइट को जाके चेक करिएगा और अपना जो है कॉल लेटर वहाँ से आप निकाल सकते हैं, ठीक है। इसी यही कुछ इन्फॉर्मेशंस थी, ठीक है। psychologist की पोस्ट है, फीमेल कैंडिडेट्स जो हैं वो फीस से एग्जाम्प्टेड हैं, ठीक है। ये पर्टिकुलर कुछ पोस्ट हैं, ठीक है। अगर आपको इससे कोई भी रिलेटेड डाउट रहता है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, और अगर किसी भी तरीके का डाउट है तो आप मुझसे ज़रूर पूछिएगा, ठीक है। इसके साथ ही यहाँ पर ये बताया हुआ है कि आपका जो ट्रेनिंग पीरियड है वो आपका एक्सपीरियंस में काउंट नहीं होगा। एक्सपीरियंस मीन्स आपने कहीं job की हो तो वहाँ से आपको एक्सपीरियंस मिला हो तो वो आपका एक्सपीरियंस में काउंट होगा, ठीक है। इसके साथ में यहाँ पर ये बताया जा रहा है कि आपको आपको एक सिंगल पोस्ट के लिए एक से ज़्यादा एप्लीकेशंस नहीं करनी है, मींस एक ही एप्लीकेशन करनी है। जैसे कि अगर आपका पहली एप्लीकेशन आप कर रहे हैं उसमें कोई मिस्टेक हो गई तो आप उसको सुधार नहीं सकते, इनके कहने का यही सिंपली मतलब है। आप एक से ज़्यादा पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आप एक ही पोस्ट के लिए दो बार अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। और अगर आप दो पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको अलग-अलग एप्लीकेशंस जो हैं वो सबमिट करानी होगी, ठीक है। तो यही कुछ इन्फॉर्मेशंस थी, ठीक है। कैसे अप्लाई करना है वो मैंने आपको बता दिया। कोई और अगर आपको डाउट रहता है तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। That's it and subscribe करके ज़रूर जाइएगा, ठीक है, और लाइक करके ज़रूर जाइएगा। Thank you. और एक चीज़, अगर आपको किसी भी तरीके का कोई अदर डाउट है तो आप यहाँ पे जो नंबर्स दिए हुए हैं यहाँ पर भी कॉल करके पूछ सकते हैं, ठीक है। That's it.